नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आज हम लोग जो है ना जानने वाले हैं, अगर आप लोग रेगुलर वीडियो देखते हैं तो आप लोगों को पता होगा पिछले जो है कुछ दिनों पहले जो है इंडियन रेलवे इस रूट्स पे जो है ट्रायल भी किया, आप लोगों को रूट्स के बारे में आगे बताने वाले हैं। और उसका जो है फाइनल डेट जो है अनाउंसमेंट हो चुका है कि इस डेट में जो है इस रूट्स पे ये ट्रेन को जो है हरी झंडी मिलने वाली है। दोस्तों, हैरानी की बात यह है कि ये जो ट्रैक है मात्र जो है 119 किलोमीटर का जो है दूरी होने वाला है। इसमें जो है 48 टनल और सुरंग बनाए है इंडियन रेलवे ने, और इस ट्रेन को जो है 119 किलोमीटर जो है ना सुरंगों में चलाई है। और दुनिया की सबसे बड़ी सुरंग जो है ना इसी रूट्स पे पड़ने वाली है और दुनिया की सबसे बड़ी ऊंचाई वाला जो है ना पुल लाइन पे जो है ना बनाई है। और टोटल पुल की बात करें तो 927 पुल जो है इंडियन रेलवे को ये रूट जो है ना चालू करने के लिए जो है ना बनाना पड़ा है। तो दोस्तों, आप लोगों को जो है इस वीडियो में सब कुछ मालूम पड़ने वाला है कि ये जो है कितनी कोच का जो ट्रेन होने वाली है, किस प्रकार के ट्रेन होने वाली है और जो है फाइनल किस डेट से जो है ना चलना शुरू हो जाएंगे। चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है ना स्टार्ट करते हैं। उससे पहले दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो को जो है ना कमेंट जरूर कीजिएगा और लाइक कर लीजिएगा, और इस प्रकार का अगर जो है वीडियो आप लोग देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
हर किसी
का जो है एक सपना होता है कि लाइफ में जो है एक बार जम्मू कश्मीर जरूर घूमे। सो दोस्तों, आप लोगों को जो है इस पे जो है ना सबसे कम खर्च पे जो है ना आप लोगों को जम्मू कश्मीर ये ट्रेन रूट से भी जो है ना आप लोग जा सकते हैं। दोस्तों, आपको बताते चलते हैं कि रियासी संगलदान के बीच जो है ना छियालीस किलोमीटर का लंबे रेल मार्ग चालू होने के लिए जो है ना दो सौ बहत्तर किलोमीटर का उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक का जो है ना हिस्सा है। इसमें जो है ना कुल 255 किलोमीटर का काम जो है ना पूरा होने के जो है ना कगार पे है और कटरा व रियासी के बीच जो है सत्रह किलोमीटर का काम जो है ना शेष रह जाएगा। रेलवे ने पिछले माह में जो है संगलदान के चुनाव ब्रिज होते हुए रियासी तक बीच चालीस किलोमीटर के जो है ना प्रति घंटा के हिसाब से आठ कोच वाली मेमो ट्रेन का जो है सफलतापूर्वक जो है ट्रायल भी कर लिया है।
दुनिया के सबसे ऊंचे
चिनौर रेल पुल पर जो है ट्रेन दौड़ते हुए नजर देखने के लिए जो है लोग का आंखें पथरा गई थी। भारतीय रेलवे ने रियासी और संगलदान के 46 किलोमीटर रेल सेक्शन का जो है 15 अगस्त से जो है शुरू करने जा रही है और 15 अगस्त के दिन जो है ना स्वतंत्रता दिवस के दिन जो है इस लाइन पे जो है ना रेलवे जो है लॉन्चिंग करेगी आठ कोच वाली मेमू ट्रेन को। कश्मीर रेल लिंक परियोजना के हिस्से के रूप में इसकी सेवा की शुरुआत जो है जम्मू के रियासी से कश्मीर के बारामूला तक जो है ना यात्रा कर सकते हैं। गाड़ी के चालू हो जाने से जम्मू से श्रीनगर तक का सफर जो है ना बहुत ही आसान होने वाला है। इंडियन रेलवे की तरफ से जम्मू से लेकर श्रीनगर तक रेलवे ट्रैक बिछाने का कार्य जो है तेजी से पूरा किया जा रहा है। जम्मू से लेकर श्रीनगर तक जल्द ही वंदे भारत का भी संचालन करने की बड़ी तैयारी की जा रही है।
तो ये सारी
बात से जो है ना आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पहाड़ों और सुरंग के बीच का सफ़र कितना मज़ेदार और खूबसूरत होने वाला है। साल 2002 में जो है इस रेल प्रोजेक्ट का काम जो है ना शुरू किया गया था। जम्मू से श्रीनगर को जोड़ने वाला इस रेलवे प्रोजेक्ट को जो है ना साल के अंत तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। आपको हैरानी होगी कि इस ट्रैक का कुल लंबाई जो है 119 किलोमीटर की दूरी पर रेलवे ने 48 टनल व सुरंगें जो है बनाई है।
अगर
आप लोग जो है इस रूट्स पे कभी भी ट्रेवल करते हैं तो 119 किलोमीटर का दूरी आप लोगों को जो है सुरंगों से गुजारना पड़ेगा। इसमें एक टी फोर्टी नाइन सुरंग बारह पॉइंट पचहत्तर किलोमीटर की है। यह देश की सबसे बड़ी सुरंग भी है। दुनिया का सबसे ऊंचा पुल भी आप लोगों को इसी रूट्स पे मिलने वाला है।
इस
ट्रैक को जो है पूरा करने के लिए रेलवे ने नौ सौ सत्ताईस कुल पुल जो है बनाई है। एक पुल जो है तेरह सौ पंद्रह मीटर का है। चार सौ सड़सठ मीटर आर्क पर बना यह पुल की सतह से तीन सौ उनसठ मीटर की ऊंचाई पर है, जो इस तरह से जो है खास प्रकार से डिजाइन किया गया है कि यह दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे पुल भी है। इतना ही नहीं, इस ट्रैक पर पहला केबल ब्रिज भी रेलवे ने बनाया है।
ये रेलवे
ट्रैक का सफर आप लोगों को जो है ना यूरोपीय देश जैसे जो है फील करवा देगी। पहाड़ों के बीच से गुजरने वाला यह रास्ते पर जो है ना काफ़ी मनोरंजन भरा ये सफ़र होने वाला है। जब आप इस ट्रेन से जो है ना आठ कोच वाली मेमो ट्रेन से जो है ना सफ़र करते हैं तो मंजिल पर उतरने का मन नहीं करेगा। यह सफ़र केवल पहाड़ों से ही नहीं गुजरेगी बल्कि सुरंगों से भी गुजरने वाली है। भारतीय रेलवे ने करीब तीन दर्जन सुरंगों का जो निर्माण करवाया है। बता दें कि दो सौ बहत्तर किलोमीटर का इस सुहाने सफ़र में रेलवे जो है अड़तीस सुरंगों से को गुजारी है।
ट्रेन।
दोस्तों आशा करते हैं कि ये वीडियो आप लोगों को जो है बहुत ही अच्छा लगा होगा, खास करके ये इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छा लगा होगा। तो इतनी बड़ी मौका नहीं हो सकता है जम्मू कश्मीर घूमने का। अगर आप लोगों के पास जो थोड़ी सी टाइम है तो 15 अगस्त को देखिए। अगर आप लोगों को जो फाइनल डिसीजन रेलवे की तरफ से आता है 15 अगस्त को ये गाड़ी लॉन्चिंग होता है। रियासी से संगलदान के 46 किलोमीटर का जो है ना आप लोग रेल सफर का पहली बार जो है हिस्सा बन सकते हैं। इंडियन रेलवे की माने तो अभी भी कोई भी ऐसा जो है फैसला जो है ना कंफर्म नहीं है कि ये 15 अगस्त को ही लॉन्चिंग किया जाएगा। दोस्तों किस प्रकार से इसका न्यूज आता है आप लोगों को जो है अपडेट करते रहेंगे अपने चैनल के माध्यम से। तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब करके जो है बेल आइकन को ऑन जरूर कीजिएगा, आने वाले नोटिफिकेशन आप लोगों को जल्द से जल्द प्राप्त हो।